गाईस आप सभी का स्वागत है जीटिये 5 के एक और गेमपले में आज मैं इस सायर को छोड़ कर हमेशा के लिए चला जाऊंगा क्योंकि यहाँ पर मेरे साथ कुछ ना कुछ होता रहता है अगर मैं यहाँ और दिन रुका तो सायर जादा दिन जिन्दा ना रे पाऊं मेरे को यहाँ से दूर जाना ही होगा देखो मैंने प्लेन भी मंगवा लिया चैलो इसको स्टार्ट करकर यहाँ से दूर निकल जाते और फिर कभी लोड कर नहीं आऊंगा पर काई सच बताऊं तो मेरे को इस जगह को छोड़ कर अच्छा नहीं लग रहा पर हो सकता है नई जगह इससे भी ज़्यादा अच्छी निकले आखिरकार काफी देर बाद मैं नई जगह पर पहुँच गया बस अब ठीक से लेंग करना होगा कई में क्रेस ना हो जाऊं मेरे को इससे कूदना होगा क्योंकि ये रुकी नहीं रहा साला कूदते ही रुक गया मैं फाल्तू में कूदा मेरा तो काफी खून निकल गया और काफी कमजोर मेसूस हो रहा है अभी यहां से निकलने का समय हो गया देखो सामने की तरफ साइद वहां पर कोई घर है चलो जल्दी वहां पर चलते क्योंकि मैंने यहां पर एक घर किराये पर ले रखा है पर ये तो घर नहीं लग रहा कोई जानवरों के रहने की जगा लग रही है मैं यहां पर नहीं रह सकता मेर को कोई और जगा खोजना होगा देखो सामने एक और घर साइद वाँ पर रहने की जगा मिल जाए क्योंकि ये काफी ज़्यादा ठंड थोड़ी देर मेर को जमा देगी पर गाइस ये घर भी बंद पड़ा हुआ है और मेर को इसका मालिक कई नज़ा नहीं आ रहा अगर मैं भार रुका तो साइद जल्दी मर जाऊं मेर को कैसी भी करके अंदर जाना होगा यार इसका दर्वा जातो फूट भी नहीं रहा आखिर अब में क्या करूं चलो छट के रास्ते अंदर चलते साइद दुआ पर कोई खिडकी हो पर गाई सुपर आने के बाद भी अंदर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा साइद सडक पर से कोई आ रहा है इसको देख कर तो ऐसा लग रहा है मानो ये घर का मालिक हो चलो उसके पाथ जाकर हम उसे मदद मांगते पता नहीं है मेरी मदद करेगा भी या नहीं सर मेरे को रहने की जगा चाहिए तू यहां रह नहीं सकता पर आखिर क्यों यहां पर रात को दानव आते क्या वो खतर नाके था वो इंसानों को खा जाते तो अब मैं कहा जाओं पास में गाउए वहां चली जाओ ओके तो गाईस अब मेरे को यहां से निकलना होगा पर अचानक यह कोन आ गया कई रात को आने वाला दानव तो नहीं मेरे को जल्दी चुपना होगा सायद भूक लगने की वज़े से यह दानव दिन में भार निकल गया पर अब यहां से जा रहा है मेरे को भी तेज भाग कर यहां से निकलना होगा अभी यह सामने क्या हो रहा है वहां पर गाडिया क्यों खड़ी है चलो गाईस पता लगाते यह नजारा देखकर तो ऐसा लग रहा है मानो कुछ यह यहां बुरा हुआ हो क्यों न आगे जाकर पता लगाए यहां तो कार का एक्सिडेंट हो गया साइद बर्फ में फिसलने की वज़े से ये डिवाइडर से टकरा गई क्यों न इस आदमी से पूछा जाए तुम्ही यहां से चले जाओ पर आखिर क्यों यहां पर एक दानों ने कार पर हमला कर दिया क्या वो लोग बच गये नई उनको दानों खा गया इस आदमी ने तो मेरे को डरा दिया देखो तुम पर भी आ गया बगार डरने की वज़े से ये आदमी नीचे नहीं उतर रहा क्यों ना सामने ट्रक पर चड़ कर थोड़ी उचाई से इस जगा को देखा जाए यहां से तो कोई दानों नजा नहीं आ रहा ओ माई गोड़ यह अचानक कोन आ गया नाई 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 उसने तो ट्रक को उठा लिया और साइध हमला शुरू कर दिया देखो तबाई मचा रहा और लोगों को मारने लग गया आखे रब में क्या करूँ अगर काई सेसा ही चलता रहा तो यह सब को जान से मार डानेगा और फिर साइध में भी ना बच पाऊँ मेर को कार लेकर भागना होगा वाई गैस उसने तो कार को भी लात मार कर मेर को कितना दूफेक दिया मेर को कुछ भी करकर यहाँ से निकलना होगा क्योंकि मैं उसके हाथों नहीं मरना चाथा साइध सामने की तरफ जंगल है साइध वाँ पर छुपने की जगा हो मेर को फिर से आ गया होगा इसे तो मैं मर जाऊंगा इस मेर को कोशिस करकर कई पर जाकर छुपना होगा चलो ज़ड़ी यहां से कूत कर कूल के नीचे जाकर छुप जाते हैं और इसके सिर पर साइरन लगा हुआ है कई यह साइरन हेड मोर्श तर तो अभी ये दोनों क्या करने लग गए? ओ नौ ये कमिना तो उसको छोड़ कर मेर को मारने लग गया पर साइद वो भी जगडने लग गया देखो एक दूसरे को मार रहा है चलो जो हुआ अच्छा हुआ कम से कम में तो बच गया साइद लाइट हेड गलती से साइद हेड के इलाके में आ गया इसलिए वो उसको मारने लग गया बस जल्दी से कोई मर जाए Oh my god साइद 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 हेड ने लाइट हेड को मार डाला देखो वो जमीन पर पड़ा कहीं अब मेरी नाबारी साइद हेड वो मेर को मारे बरकाइस वो तो यहां से जा रहा है साइद में उसके इलाके में नहीं हूँ तब ही उसने मेर को छोड़ दिया पर ये वाला नहीं बच पाया उमीदे आपको आज का वीडियो अच्छा लगाओ और इसे सांदार वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करकर चैनल को सब्सक्रेब कर लेना